हेलो दोस्तो आप देख रहे हैं SHM Coin Collection दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुगलिया दौर के सिक्कों के बारे में दोस्तो आपके सामने ये दो मुगलिया दौर के सिक्के है जो एक उपए के डिनॉमिनेशन में जारी किये गए थे ये 28 सदी के सिक्के है जिसे मुगल बाश्शा महमुश्शा ने जारी किये थे दोस्तो मुगलिया दौर में भी काफी सारी मिंटे थी हमारे देश के अंदर और ये दोनों ही सिक्के दर उल्खिलाफत मिंट के दौरा जारी किये गए थे ये दोनों ही एक हुपए के सिक्के है पूरी तरी किसे चांदी में ढ़ाले गए इनके वजन है 11 ग्राम और साइज है तकरीबन 20 से 25 एमेम के बीच में दोस्तो इसके अलावा इन दोनों सिक्कों के बीच में एक बहुत ही खास बात है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इन में से ये जो पहला सिक्का है हाँ दोस्तो ये वाला ये एक क्लीन किया हुआ सिक्का है यानि कि साफ किया हुआ सिक्का है और यह जो दूसरा वाला सिक्का है इसके उपर अभी भी उस दोर का मिट्टी धूल लगा हुआ है दोस्तो आप तो जानते हैं कि आज के दोर में ऐसे ऐसे केमिकल मार्केट में आ चुके हैं जिससे आप चांदी और सोने के सिक्कों को दो सकते हैं और जिसकी वज़े से वो सिक्के पुरी तरीके से नए बन जाते हैं जैसे के अभी आप ये सिक्का देख रहे हैं ये सिक्का पुरी तरीके से नए जैसे लग रहा है इसके उपर जरासा भी पुराना धूल मिट्टी नहीं लगा हुआ है और ये बगल वाला सिक्का अभी भी वही पुराने दोर का सिक्का लग रहा है धूल, मिट्टी और डर्ड जमा हुआ है इसी के उपर लेकिन दोस्तो आप मेरी बात मानिये मैं आपको सला दूँगा कि आप किसी भी कीमत पे अपने पुराने कॉपर के चांदी के सोने के सिक्कों को धोना नहीं हम सिक्कों को साफ कर लेते हैं जिसकी कारण उसकी जो ओरिजनलिटी होती है वो खतम हो जाती है और उसी की वज़े स उस सिक्के की कीमत भी कम हो जाती है तो करपिया करके आप अपने सिक्कों को प्लीज धोना नहीं साफ नहीं करना जिस हाल में जो सिक्का है उसे उसी हाल में रखना मैंने इस सिक्के को सिर्फ आपको दिखलाने के लिए साफ किया था और कोई कारण नहीं था जिसकी वज़े पास इस तरह के सिक्के है यूज कंडिशन में थोड़े गिसे हुए तो उसकी कीमत तकरीबन 700-800 रुपे है और अगर UNC कंडिशन में है या हाई ग्रेडिट सिक्का है जिसके उपर लेखावट पूरी तरीकी से आप देख सकते हो किसी तरह का दाग धबबा क्रैश नहीं है तो